भारत और चीन के बीच मई के महीने से जारी विवाद में अब बड़ी खबर सामने आई है। पंद्रह जून को जिस जगह पर दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने आई थी, अब वहां से चीनी सेना करीब एक किलोमीटर पीछे हट गई है। News एजेंसी ए एन आई ने भारतीय सेना के सूत्रों के हवाले से ये खबर दी है। आपको बता दें कि कॉर्प्स कमांडर लेवल की बातचीत में जिन जगहों पर डिसएंगेजमेंट की सहमति बनी थी, वहां से चीनी सेना ने टेंट, वाहन और सैनिकों को एक से दो किलोमीटर पीछे हटा लिया है। गलवान नदी क्षेत्र में चीनी भारी बख्तरबंद वाहन अभी भी डेप्थ वाले क्षेत्र में मौजूद हैं। भारतीय सेना सतर्कता के साथ स्थिति की निगरानी कर रही है। आपको बता दें कि भारत और चीन के बीच मई के महीने से तनाव की स्थिति बनी हुई है। ईस्टर्न लद्दाख बॉर्डर पर गलवान घाटी के पास पैंगोंग लेक तक चीनी सेना और भारतीय सेना आमने सामने हैं। देश में coronavirus की स्थिति लगातार बिगड़ रही है, जिसका नतीजा ये है कि भारत अब रूस को पीछे छोड़कर corona संक्रमण के मामले में टॉप तीन पर पहुंच गया है। देश में लगातार बढ़ रहे corona मामलों को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी लगातार सरकार पर निशाना साध रहे हैं। राहुल गांधी ने सोमवार को प्रधानमंत्री मोदी का एक वीडियो ट्वीट कर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने अपने वीडियो के कैप्शन में कोविड नाइन्टीन, नोटबंदी और जी एस टी को लागू करने का जिक्र किया। राहुल गांधी का कहना है कि इन्हें हार्वर्ड के बिजनेस स्कूल में फेलियर के तौर पर पढ़ाया जाएगा। ट्वीट के साथ साथ राहुल गांधी ने PM नरेंद्र मोदी का वीडियो भी साझा किया है, जिसमें उन्होंने देश को संबोधित करते हुए कहा था कि coronavirus के खिलाफ जंग को इक्कीस दिनों में जीता जाएगा।
महाभारत का युद्ध अठारह दिन में जीता गया। आज corona के खिलाफ जो युद्ध पूरा देश लड़ रहा है, उसमें इक्कीस दिन लगने वाले हैं।
वीडियो में दिखाया गया है कि अब coronavirus से जारी जंग के सौ दिन से ऊपर हो गए हैं, जबकि भारत coronavirus की रैंकिंग में तीसरे नंबर पर पहुंच चुका है। देश में coronavirus के मामले लगातार तेजी से बढ़ रहे हैं। दुनिया भर में सबसे ज्यादा संक्रमित केस के मामलों में रूस को पीछे छोड़ भारत अब तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। वहीं पिछले चौबीस घंटे में देश में corona के मामले एक बार फिर चौबीस हजार से ज्यादा सामने आए हैं। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने बताया कि भारत में पिछले चौबीस घंटे में coronavirus के चौबीस हजार दो सौ अड़तालीस नए मामले सामने आए और चार सौ पच्चीस लोगों की इस virus से मौत हो गई। corona पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या छह लाख सत्तानबे हजार चार सौ तेरह है, जिसमें दो लाख तिरपन हजार दो सौ सत्तासी सक्रिय केस हैं। चार लाख चौबीस हजार चार सौ तैंतीस लोग अब ठीक हो चुके हैं। वहीं मौत का आंकड़ा उन्नीस हजार छह सौ तिरानबे पहुंच गया है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने बताया कि पाँच जुलाई तक निन्यानबे लाख उनहत्तर हजार छह सौ बासठ सैंपल का टेस्ट किया गया।